Hello guys, I am Ashish sir. Previous class में हम टोपोलॉजी के बारे में डिस्कस किए थे। आज हम इंटरनेट के बारे में डिस्कस करते हैं। B C A six and fourth semester subject computer network topic internet lecture eleven. What is a internet? Internet क्या है? ये एक तरीके का ओपन सोर्स नेटवर्क है। इसके बारे में हम लोग ब्रीफ डिस्कस करते हैं। पहले मैं मैं इसे हिंदी में बहुत अच्छी तरीके से समझाता हूँ, उसके बाद इंग्लिश में समझाता हूँ। इंटरनेट एक नेटवर्क जाल होता है, ठीक है, जो ग्लोबल स्तर पर सभी कंप्यूटरों से इंटरकनेक्ट करता है, ठीक, एक दूसरे से इंटरकनेक्ट करता है। इंटरनेट एक, एक वाइड एरिया नेटवर्क पे काम करता है, ठीक है, जो किसी इंटरनेट यूजर को वेब पर स्टोर्ड मतलब स्थित किसी भी डाटा या इंफॉर्मेशन को एक्सेस करने की सुविधा प्रदान करता है। इसके द्वारा प्रदत्त कई तरह की सर्विसेज हैं, जैसे कि ईमेल है, वेब है, पोर्टल है, चैट है, सोशल नेटवर्किंग आजकल है, ईटीसी। इतने में तो आपको इंटरनेट अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। अब इंग्लिश देखिए, एक तरीके का ओपन ओपन सोर्स नेटवर्क है। It is globally system to interconnect computer network. Internet is wide area network. एक ऐसा है, मैंने अभी हिंदी में बताया जैसा कि वाइड एरिया नेटवर्क है, ठीक है। User to access the data और information stored on web and it's provide number of facility like email, web, portal, chat, social networking ETC. अब आप एक इंटरनेट डायग्राम देखिए। इस डायग्राम में सब कुछ बहुत अच्छे से समझाया गया है। देखिए इस डायग्राम में जैसा कि ये क्या है, आप जानते हैं कि बहुत सारी आ, अपने इंडिया में जो है क्या सैटेलाइट लॉन्च की जाती हैं, ठीक, इंडिया में, पूरे विश्व में सबका। आप आजकल तो पहले तो सभी लोग क्या करते थे कि इंटरनेट जो है यूएस से ही अटैच होते थे। अब सबका एक सैटेलाइट सिस्टम हो गया जो सभी देश जो है मैक्सिमम जितना मोस्ट पावरफुल कंट्री हैं उनके पास सबका अपना अपना एक सैटेलाइट है, ठीक है, जो इंटरनेट प्रोवाइड करता है। देखिए यहाँ क्या है, यहाँ क्लाउड बना है, आप देख सकते हैं यहाँ क्या है, यहाँ क्लाउड है, ठीक है। वो इंटरनेट मतलब कि क्या है, बादलों के ऊपर सैटेलाइट से कनेक्ट होता है। जो कनेक्ट होता है कहाँ का, देखिए ईमेल सर्वर है, स्कैनर है, मॉडम है, ये सब सब एक दूसरे से देखिए कनेक्ट है। देखिए सर्वर सर्वर है, ये क्या है, देखिए टेलीफोन है यहाँ पे, यहाँ पे क्या है, कंप्यूटर है, यहाँ लैपटॉप है। देखिए ये क्या है, सर्वर फर्स्ट है, वेब पेजेस है, सर्वर टू है, वेब पेजेस फर्स्ट है, वेब सर्वर टू है। इस तरीके बहुत सारे एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं, ठीक है। मतलब ये ग्लोबली इंटरकनेक्ट होता है, this is known as internet, ठीक है। इतना समझ में आया। अब देखिए हिस्ट्री ऑफ इंटरनेट, देखिए इसकी हिस्ट्री क्या है, हिस्ट्री क्या है, देखिए यूएसए 1971, यूएस 1971, यूएस, अब अच्छे से दिखा, यूएस 1971 में विंटसर्फ ने क्या इनके इंटरनेट के खोज करता हुए internet use for commercial purpose कब, 1993, 1993 में कमर्शियल पर्पज यूज हुआ था। इंटरनेट इंडिया में कब आया, इंडिया में देखिए कब आया, इंडिया में आया 15/8/1995, वो भी कहाँ, कोलकाता, कोलकाता में जनरल पोस्ट ऑफिस, कहाँ पे, जनरल पोस्ट ऑफिस में ये आके यहाँ पे लगा था, ठीक है। अभी अब इसको जो है और ब्रीफ में समझिए ये कहाँ क्या हुआ था, इसको मैं और अच्छे से समझाता हूँ। इंटरनेट की शुरुआत 1970 और 1980 10 के अराउंड में हो गई थी, ठीक, 1910 के अराउंड में हो गई थी। इंटरनेट जो अर्पानेट, अर्पानेट का नाम सुने होंगे आप, advance research project agency network इसका फुल फॉर्म होता है, के नाम से डिफेंस डिपार्टमेंट द्वारा शुरू किया गया था। 1974 के लगभग कई लोकल एरिया नेटवर्क अर्पानेट से क्या, जैसे T C P I P, T C P I P आप समझ रहे होंगे, इसका फुल फॉर्म आप जानते हैं, मैंने इसके प्रीवियस लेक्चर में बहुत अच्छी तरीके से समझा चुका हूं कि टी सी पी I P का फुल फॉर्म क्या होता है, ये किस लिए होते हैं। ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल है और इसी को I P का फुल फॉर्म होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल। इसकी मदद से कनेक्ट किए जाते हैं, ठीक। ध्यान से एक एक वर्ड समझिएगा, जिसमें क्या है, डाटा इंफॉर्मेशन का आदान प्रदान के लिए इस नियम का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। उसे ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल या इंटरनेट प्रोटोकॉल कहते हैं, ठीक। अब देखिए ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल में डाटा कई क्या छोटे छोटे पैकेटों में विभाजित रहते हैं, ठीक है, छोटे छोटे पैकेट में विभाजित रहते हैं, जबकि इंटरनेट प्रोटोकॉल का कार्य, कार्य पैकेटों पर क्या, पैकेटों पर आवागमन जो होता है, पतों की सूचना डालना होता है, ठीक है। किसी भी कंप्यूटर को इंटरनेट से जोड़ने के लिए टेलीफोन लाइन को इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर से जोड़ना पड़ता है, ठीक है। भारत में मैंने जैसा कि बताया, भारत में इंटरनेट सेवा का सर्वप्रथम प्रयोग कितना बताया था, 15 अगस्त fifteen eight nineteen ninety five, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को क्या विदेश संचार निगम लिमिटेड, विदेश संचार निगम लिमिटेड के द्वारा किया गया था, ठीक है। तत्पश्चात अन्य कंपनियों द्वारा भी इंटरनेट का उपयोग मुख्य रूप से किया जाने लगा। इतना समझ में आया, हिस्ट्री ब्रीफ, ब्रीफ में समझ में आई। अब आगे बढ़ें, ठीक है, आगे बढ़ें। हाँ, ये चीज़ को ध्यान रखिएगा, ये जो मैं डेट बताया हूँ fifteen eight nineteen ninety five, इसको वेरी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, इसको आप लोग जो है नोट डाउन कर लें, ठीक है। और एक अर्पानेट, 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 ठीक है, इसको आप डाउन नोट डाउन कर लें। इसका मैं फुल फॉर्म बताए दे रहा हूँ अर्पानेट का, advance research project, advance research project agency network, ठीक है, ये है अर्पानेट। आपको समझ में? अब आगे बढ़ें, चलिए ठीक है। अब क्या आ गया, अब देखिए अब क्या आ गया, अब रिक्वायरमेंट ऑफ इंटरनेट, इंटरनेट को कौन-कौन से रिक्वायरमेंट होते हैं ये चीज़ देख लेते हैं। इंटरनेट के लिए कौन-कौन से रिक्वायरमेंट होते हैं इनको समझते हैं बहुत अच्छी तरीके से, ठीक है। What is the basic requirement to establish the internet connection, ठीक है, जो फाइव टाइप के हैं इंटरनेट कनेक्शन, कौन-कौन से, जैसे पीसी, मॉडम, मीडिया, मीडिया के अंतर्गत वायर, वायरलेस, ठीक है, इनको सबको समझते रहिएगा। पीसी, मॉडम, मीडिया मतलब wire and wireless. I ISP, ISP का तो आप फुल फॉर्म जानते होंगे, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, मतलब एग्जांपल जैसे कि बीएसएनएल, ठीक है, वेब ब्राउजर एग्जांपल जैसे मोजिला और क्रोम, ठीक है। इस, इस तरीके के ये पांच, पांच चीज़ें हैं जो इंटरनेट को जोड़ने के लिए इस्तेमाल होता है। अब देखिए मैं इसमें एक, एक टर्म नहीं लिखा हूँ, इसको लिख देता हूँ लास्ट में, concept of internet. Concept brief में सब चीज पढ़िए, कॉन्सेप्ट ऑफ इंटरनेट, इंटरनेट, ठीक है। अब देखिए कॉन्सेप्ट ऑफ इंटरनेट के अंतर्गत देखते हैं, इसको मैं अच्छे से समझा देता हूं, आप नोट डाउन कर सकते हैं। देखिए इंटरनेट इंटरनेट एक मतलब कि एक ग्लोबली विश्व स्तरीय जिसे कह कह सकते हैं, एक विश्व स्तरीय क्या होता है ये, विश्व स्तरीय इस ए, मतलब नेटवर्क होता है, ठीक है, जिसमें इंटरनेट यूजर कोई सूचना मतलब बिना कोई सूचना बिना खोजे तो उसे क्या है, वेब सर्वर के द्वारा क्या किया जाएगा, वेब सर्वर के द्वारा जवाब या सूचना मिलती है, ठीक है। कोई भी चीज़ इंटरनेट यूजर कोई सूचना जैसे खोजे तो उसे किसके द्वारा, वेब सर्वर या वेब ब्राउजर के द्वारा, वेब सर्वर के द्वारा जवाब या सूचना मिलती है। ये सूचनाएँ किसी वेबसाइट में लिखी हुई होती हैं जिसे हम इंटरनेट द्वारा एक्सेस मतलब एक्सेस कर पाते हैं, ठीक है। अब जैसे बहुत सारे वेबसाइट हैं, ठीक है, इन वेबसाइटों का अपना अपना डोमेन नेम होता है, ठीक है, तो उस वेबसाइट का एक आईपी एड्रेस भी होता है जिसके माध्यम से इसे किसी वेब ब्राउज़र, ठीक है, वेब वेब ब्राउज़र की मदद से एक्सेस किया जाता है। तो आप इसको कह सकते हैं ना। अच्छा, हेडिंग हेडिंग क्या थी मेरी, कॉन्सेप्ट ऑफ इंटरनेट ना, कॉन्सेप्ट ऑफ कॉन्सेप्ट ऑफ इंटरनेट, ठीक है। अब देखिए, अब इसके आगे हम इसी में बता रहे थे ना अभी। चलिए, इंटरनेट एक क्या है, नेटवर्क सर्विसेज है, ये तो जानते हैं, किसी जिसे किसी इंटरनेट सर्विसेज प्रोवाइडर की मदद से इस्तेमाल किया जाता है, ये भी आप जानते हैं। इंटरनेट किसी की भी निजी प्रॉपर्टी नहीं होती, एक गवर्नमेंटल प्रॉपर्टी होती है, ये आप कह सकते हैं कि जैसे कि इंटरनेट में सब लोग ग्लोबली अटैच होते हैं, कोई भी इसे आ, कहीं से भी एक्सेस कर सकता है, कोई इसमें ए, किस इसमें कोई बाउंडेशन नहीं होता। हाँ, कुछ देश किसी पर्टिकुलर जैसे मूवी है ये सब है, कोई रिलीजन मामला पड़ गया तब इसको बैंड किया जाता है, नहीं ये सब कुछ नहीं है। आप इंटरनेट बहुत ईजिली तरीके से क्या एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। इसी आज का लेक्चर शायद बहुत अच्छा लगा हो, इसी के साथ मैं आज का लेक्चर एंड करता हूँ, ठीक, थैंक यू.